हेलो एवरीवन, स्वागत आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में हम देखेंगे Tgt HTET का जो exam हुआ है उसके Answer Key पार्ट वाइज जो है हम Answer Key करने वाले हैं। सबसे पहले हम जो है हिंदी पार्ट के Answer Key देखेंगे। हिंदी के जो है टोटल 15 क्वेश्चन थे जो exam में पूछे गए थे। तो देखिए फर्स्ट इसमें क्या है क्वेश्चन, किस भाववाचक संज्ञा का निर्माण व्यक्तिवाचक संज्ञा से हुआ है? तो चार ऑप्शन इसमें दिए गए हैं, बचपन, ऐश्वर्य, कैशोर्य या मातृत्व। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बनी है, तो माता से मातृत्व बना है, तो मातृ कह लीजिए या माता कह लीजिए, तो ये बन जाएगा ऑप्शन नंबर 4, भाववाचक संज्ञा का निर्माण इसमें हुआ है। ठीक है, अगला है किस विकल्प में संकेतार्थक वाक्य है? यहाँ पर संकेतार्थक वाक्य की बात हो रही है, आ, तो संकेतार्थक वाक्य किसमें हो जाएगा? संकेतार्थक वाक्य क्या होते हैं? जब जिसमें एक वाक्य या क्रिया जो होती है दूसरे वाक्य और क्रिया पर डिपेंड होती है तो वो होते हैं। तो यहाँ पर जो राइट आंसर बनेगा, यदि तुम आओ तो मैं चलूं, तो आ गया है यहाँ पे, तो ये इसकी एक पहचान होती है जिसमें ये शब्द आता है तो, तो उसमें संकेतार्थक वाक्य होता है, तो यदि तुम आओ तो मैं चलूं। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है यहाँ पे करेक्ट होगा। अगला था प्रत्यय की दृष्टि से किस शब्द की रचना अनुचित है? फर्स्ट है मुरेला में एला प्रत्यय बिल्कुल सही है, अधेला है, मुरेला है, इनमें एला प्रत्यय जो है आता है, ये पॉइंट बिल्कुल सही है। कटीला में एला प्रत्यय भी ठीक है, ससुराल में आल प्रत्यय भी ठीक है, लेकिन विलीन में इन प्रत्यय नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, विलीन शब्द में जो है इन प्रत्यय नहीं आएगा। जैसे इन प्रत्यय किसमें होता है? रंगीन में होता है, रंगीन, रंग जमा इन। ओके, शौकीन हो गया, नमकीन हो गया, इनमें सब में क्या है? इन प्रत्यय, लेकिन विलीन में इन प्रत्यय नहीं है। ठीक, चलिए अगला देखिए, समास विग्रह की दृष्टि से कौन सा विकल्प उचित है, जो सही है हमें वो बताना था। ठीक है, तो यहाँ पे आ, सबसे पहले दिया गया है हथकरघा। हथकरघा का हमें आ, पहले क्या चेक करना पड़ेगा कि इसका विग्रह जो है क्या बनेगा, समास विग्रह। तो देखिए क्या बनेगा, हथकरघा। हथकरघा का क्या होता है? हाथों से चलाने वाला, ठीक है, या हाथों से चलने वाला करघा आप कह सकते हैं। ओके, तत्पुरुष समास इसमें बनेगा, तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, ये आ, बिल्कुल उचित यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, चलिए अगला देखिए, नेक्स्ट जो इसमें दिया गया है भुजंग। भुजंग जो है गलत हो जाएगा, भूमि में जन्म लेने वाला। ठीक है, भुजंग शब्द का जो अर्थ होता है वो सांप होता है या श्रिप कह सकते हैं, तो ये तो नहीं बनेगा।
बट इसका विग्रह देख सकते हैं। ओके, देशभक्ति, देश के द्वारा भक्ति नहीं, देश के लिए भक्ति होना था यहाँ पे, इसीलिए भी गलत है। ओके, पशु की बलि हो सकता है, पशु के लिए बलि नहीं, पशु की बलि है ना, पशु बलि, पशु की बलि, तो ये गलत हो जाएगा। तो फर्स्ट ऑप्शन इसमें करेक्ट रहेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, कौन सा शब्द अनु उपसर्ग से निर्मित नहीं है? नहीं है पूछा है इसमें, तो इसमें देखिए जिसमें अनु अनु उपसर्ग पूछा है, अनुपात अगर होता तो उसमें अनुप्रत्यय हो सकता था, यहाँ पे आनुपातिक दिया तो ये वाला जो है इसमें सही हो जाएगा, जो अनु उपसर्ग से निर्मित नहीं है, ठीक है। अगला है निम्न निम्न में से किस विकल्प का कथन गलत है? तो री का उच्चारण स्थान मूर्धा है, ये बिल्कुल सही दिया गया है यहाँ पे। यह और वह को अर्ध स्वर भी कहते हैं, ड और ढ उत्क्षिप्त वर्ण कहलाती हैं, तीनों पॉइंट सही हैं, लेकिन सेकंड ऑप्शन जो है कि जो विसर्ग ध्वनि होती है उसकी गणना नासिक्य वर्णों में नहीं की जाती है, ठीक है, ये होना था नहीं की जाती है, बट यहाँ पे बोला है की जाती है, तो इसीलिए ये गलत हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। किस विकल्प के सभी शब्द विदेशज हैं, यानी कि विदेशी भाषा के अलग अलग जो है अरबी है, फारसी है, इंग्लिश है, ओके, अपनी देशी भाषा के नहीं है, ना हिंदी के हैं ना संस्कृत के हैं। तो देखिए इसमें अगर आप देखेंगे पवन हिंदी की भाषा का शब्द हो जाएगा ना, तो ये तो वैसे ही नहीं रहेगा, आ, इसमें कहानी भी नहीं होगा, पक्षवार भी नहीं होगा, तो फोर्थ ऑप्शन सही रहेगा, किस्सा, स्कूल और हमला। हमला अरबी का है, इसी तरीके से किस्सा और स्कूल भी जो है अलग अलग के हो जाएंगे, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ जो हो जाएगा जिसमें सारे शब्द क्या हैं, विदेशज हैं। पर्यायवाची शब्दों के संदर्भ में असंगत विकल्प ढूंढना था यहाँ पे। जीव का वाचा रसना वाणी सही है, अहंकार दम्भ दृप मद सही है, रश्मि मयूख प्रभा किरण के सही है, तो कौवा जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ये सही नहीं दिया गया है। कौवा में क्या होता है, काक आता है, कायस आता है, ये होते हैं कौवा के, ठीक है। अगला है किस वाक्य में परिमाणवाचक विशेषण का प्रयोग हुआ है? परिमाणवाचक विशेषण पूछा है इसमें, तो इसमें कुछ वर्ड्स आते हैं, थोड़ा, कुछ, बहुत, इस तरीके के जब वर्ड मिलेंगे वहां पर परिमाणवाचक विशेषण होता है। तो इसमें जो राइट आंसर होना था, इस बार बारिश में बहुत ओले गिरे, बहुत वर्ड आया यहाँ पे, तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। विपत्ति के समय थोड़ी सहायता भी बड़ी होती है, उक्त भाव की व्यंजक लोकोक्ति चुनिए। ओके, तो वो क्या इसके लिए लोकोक्ति चुननी है, तो डूबते को तिनके का सहारा, यानी कि जब विपत्ति आती है तो थोड़ी सी सहायता भी बहुत बड़ी लगती है, तो वही बोला है डूबते को तिनके का भी सहारा। ओके, किस वाक्य में सर्वनाम संबंधी अशुद्धि है? तुम्हारी पुस्तक यह नहीं वह है, बिल्कुल सही दिया गया है। मैं अपना कार्य कर रहा हूं, जिसने भी खाया है सराहाया सराहा है, मेरे को कुछ भी याद नहीं रहा, तो ये गलत हो जाएगा क्योंकि क्या आना था, मुझे कुछ भी याद नहीं रहा, मेरे को नहीं आना था, मुझे आना था यहाँ पे।
ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ में अशुद्धि है तो ये ठीक हो जाएगा। विलोम शब्द की दृष्टि से अनुचित युग्म, बद नेक होता है, विस्तृत संक्षिप्त होता है, मधुर कटु होता है, दुष्चरित्र निश्चरित्र नहीं होता, सच्चरित्र हो सकता है, सच्चरित्र दुष्चरित्र। ओके, इस तरीके से तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका अनुचित युग्म जो है विलोम शब्द का हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है, क्रिया के संबंध में कौन सा युग्म अनुचित है? अनुचित पूछा है इसने। भिखारी सड़क पर चिल्ला रहे थे, अकर्मक क्रिया है इसमें। ओके, आ, सही है, तो ये पॉइंट बिल्कुल सही है कि भिखारी सड़क पर चिल्ला रहे थे, अकर्मक हो जाएगी। राधा शाम को पत्र लिखती है, द्विकर्मक हो जाएगी। बगीचे में मोर नाच रहा है, तो यहाँ पे अकर्मक क्रिया आना था, सकर्मक नहीं। सकर्मक कब होता? अगर कुछ इस तरीके से होता कि बगीचे में मोर घटा को देखकर मोर नाच रहा है, तो वहां पर सकर्मक क्रिया हो सकती थी, बट यहाँ पे नहीं होगी। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए, संधि विच्छेद अनुचित बचा बताना था इसमें। आशीर्वचन जैसे दिया है, आ तो आशी और वचन, तो यहाँ पे विसर्ग हटा के र जो है बन जाएगा। बहिर एकता, ठीक है, तपश्चर्या, तपश्चर्या हो जाएगा। ओके, रति जमा रंच, रति रंच। ओके, मे भी इसका आंसर ये हो सकता है ऑप्शन नंबर थ्री। ठीक है, अगला है, निम्न में से किस मुहावरे का अर्थ संगत नहीं है? नहले पर दहला मारना, करारा जवाब देना बिल्कुल सही है। बत्तीसी बंद होना, चुप हो जाना सही है। सिर का पसीना पांव तक आना, कठिन परिश्रम करना होगा। और थाली का बैंगन होना, सरल सुलभ होना, ये यहाँ पर गलत दिया गया है और संग मतलब आ, सही नहीं है ये, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। थाली का बैंगन होना यानी कि जो पक्ष बदलता रहता है, ठीक है, जहाँ पर पलड़ा भारी होता है, यानी कि कह सकते हैं बार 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 अपना पक्ष जो है बदलते रहना, एक बार उस साइड एक बार उस साइड, इस तरीके का होता है कुछ थाली का बैंगन होना। ओके, तो ये था आ, हिंदी का solution. Thank you so much. बाकी के पार्ट्स भी जो है आपको जल्दी ही मिल जाएंगे one by one. Thank you.